मुलाकात से आपको बता दे मुक्यमंत्री भुपेश पखिल की भेट मुलाकात सक्ती जिले के दौरे का आज दूसरा दिन है और हसोद नगर विकास कारियों की समक्षा की जाएगी दपैर करीब साड़े बारा बजे मुक्यमंत्री वापस राइपोर लोट आएंगे सक्ती जिले के दौरे पर हैं आज दूसरा दिन आज भी भेट मुलाकात की जाएगी और इस दौरान हसोद नगर में विकास कारियों की समक्षा मुक्यमंत्री करेंगे जानकारी लेंगे सीधे रुख करते हैं समवाद दाता गौरफ शिकला हमारे साथ जुड़े हुए हैं गौरफ आज दूसरा दिन सक्ती जिले के दौरे का जी बिलकुल देखे यदि हम मुक्यमंत्री वुपेज बगेल करें तो वह अनवरत जारी है लगातार अलग अलग विकास विदानसाबा सीटों का जो दौरा है वो मुख्यमंत्री बुपेज बगेल कर रहे हैं और शक्ती को नया जिला बनने के बाद मुख्यमंत्री बुपेज बगेल का ये पहरा दोरा है और कल अलग अलग विदान सबस हित्रों में जो मुख्यमंत्री बुपेज बगेल है वो दोरा किये थे और उन्होंने आम लोगों बात ये भी होगी इस बैठक में क्योंकि नया जिला अभी कुछ हाल में महीना पर पहले इसका उडगाटन हुआ था मुख्यमंत्री बुपेज बगेल ने सौगात दी थी और उसके बाद ये पहली बैठक होगी जिसमें मुख्यमंत्री खुद सामिल होंगे और अधिकारियों से विकासकारियों के साथ साथ जो थासकी योजनाय है जो सरकार की योजनाय है उस पर भी चर्चा करेंगे कि किस तरीके से योजनाओं का लाब लोगों तो पहुँच रहे और नहीं पहुँच रहे तो उसका कारन क्या है तो एक बैठक जो है समिक्षा बैठक वो होगी और लोड़ जाएंगे साम को उनका पंजाब जाने चंदिगर जाने का कारीक्राम है साम को वो चंदिगर के लिए रवाना होंगे तो थारे बारा बजए मुखियमंत्री राइपुर वापीस पहुँच जाएंगे जी शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए गौरव तो सक्ति जिले का दौरा आज दूसरा दिन मुख्यमंत्री बुपेश मखेल के इस दौरे का और आज हसोद में विकास कार्यों की समिक्षा मुख्यमंत्री करेंगे। और ऐसे में रात्री विश्वराम करेंगे चन्रीकर में उसके बाद हिमाचल प्रदेश पहुंचेंगे मुख्यमंत्री।